मोगा के गाउं हिम्मत पुरा में पराली से भरी ट्रॉली में अचानक आग लग गई आग बिजली के तारों के चपेट में आने से लगी थी सूचना पर पहुंची दो फायर बिगेट की गाडियों ने कड़ी मशकत के साथ आग पर काबू पाया ग्रामिनों ने बताया कि पंजाब सरकार की और से किसानों को पराली में आग लगाने से मना किया गया है जिसके चलते किसानों की और से पराली की गाठ बांध कर डंप में भीजी जा रही थी तब ही पराली की भरी ट्रॉली गाहों से गुजरी और बिजली की इतारों से चपेट में आग गई बिजली की इतारों की चपेट में आने से पराली में आग लग गई को अच्को अच्छाए फाली खाली रहाते हैंगाएटिक आप अच्छाएए अच्छाएएघ यह उनकी के है यह को तृफार है और फोरी नोहां फूरीैज एक्ता क्रिद जो याओ यह नहीं परण। तो कंटे कंटे बाद पचिव, कंटे जा दी, और दुबाद दो कंटे अंहों गए, अनल नेक खुरम गाई है फैरेट, जी पहिला ले जी, तो इसी में लेदा साओ लीटर पानी मसा होनी, और जा उनी था के सी, नहीं उतुप जादे हावा थिकानी जी उतुप जादे आ कला झाल झाल